वेलकम बच्चों, आज हम सॉल्व करने वाले हैं जवाहर नवोदय विद्यालय का एक सैंपल पेपर जो हमें खुद नवोदय विद्यालय ने प्रोवाइड कराया है। तो यहाँ पर आप अपना रोल नंबर भरेंगे पहले। मान लीजिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ one two three four five six seven, ठीक है। यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे X Y Z capital letter में लिखें और सिग्नेचर यहाँ पे आप अपना जो है एक्स वाई जेड कुछ भी सिग्नेचर यहाँ पर करेंगे, ठीक है। जो भी साइन आपने अपने फॉर्म में किया वही साइन आप यहाँ पर करेंगे। उसके बाद से हमें जनरल इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं जो हमने पहले ही पढ़ लिए हैं। तो आइए हम सॉल्व करते हैं। ये पेपर बच्चों इंग्लिश में है, लेकिन मैं हिंदी में समझाते हुए आपको सॉल्व करूंगी, तो इसको हिंदी वाले भी देख सकते हैं और इंग्लिश वाले भी बच्चे देख सकते हैं। जो पैसेज है वो यहाँ इंग्लिश में दिया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम हिंदी का भी पैसेज सॉल्व करेंगे। सेक्शन वन जो है बच्चों वो हमारा मेंटल एबिलिटी टेस्ट का है, पार्ट वन। और देखिए यहाँ पर हमारा जो डायरेक्शंस दिया हुआ है कि यहाँ पर आपको चार फिगर्स दिए हुए हैं और आपको जो है ऑड फिगर्स को अलग करना है, ठीक है। ऑड वन आउट है ये हमारा। तो यहाँ पर हम देखेंगे जो हमारे पहला क्वेश्चन है, देखिए सब में सेम फिगर दिया हुआ है, बस लाइन का अंतर है। यहाँ पर लाइन बाहर कटी है, यहाँ पे भी बाहर कटी है, यहाँ पर बाहर कटी हुई है, जबकि इस वाले में जो है फिगर में फर्स्ट फिगर में हमारा लाइन अंदर की तरफ कटी है। तो ऑप्शन ए जो है ये हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए यहाँ पर के I T है, यहाँ पर टी आई के है, यहाँ पर I T के है, जबकि यहाँ पर आई के सी है, यानी सी यहाँ पर डिफरेंट है, तो ये ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखेंगे, देखिए यहाँ पर आपको समकोण दिखाया हुआ है, यहाँ पर भी समकोण को हाईलाइट किया हुआ है, यहाँ पर भी समकोण को हाईलाइट किया हुआ है, यानी ये सब समकोण त्रिभुज हैं, जबकि ये आपका समकोण त्रिभुज नहीं है, तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा अलग हो जाएगा बच्चों। फिर देखिए इसमें क्या है, एक बाहर वृत्त है, एक अंदर वृत्त है, उसे तीर बाहर की ओर जा रहा है, तो ये सेम है, ये भी सेम है, ये भी सेम है, यहाँ पर देखिए बाहर हो गया है, तो ऑप्शन डी जो है ये हमारा अलग हो जाएगा बच्चों। तो ये हमारे चार क्वेश्चन सॉल्व हो गए फटाफट से। चलिए नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा सेक्शन है वो आप सभी को पता है कि हमें क्या करना है, आकृति मिलान करना है, ठीक है। सेम फिगर हमें ढूंढना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए एग्जैक्टली द सेम फिगर, ठीक है। तो एग्जैक्टली हमें जो सेम टू सेम फिगर है वो ढूंढना है। तो देखिए ये वाला फिगर जो है हमें ढूंढना है। यहाँ पर तीन ब्लैक, उसके बाद यहाँ पे दो बीच में लाइन है, तो तीन ब्लैक के बीच में दो लाइन होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए तीनों एक साथ है, दोनों लाइन एक साथ है, यहाँ पे तीनों एक साथ है, दोनों लाइन एक साथ है, यहाँ पे तीनों एक साथ है, दोनों लाइन एक साथ है। इसमें जो है वो एग्जैक्टली सेम है, तो ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट हम देखेंगे, तो नेक्स्ट हम देखेंगे बच्चों यहाँ पर दो सर्किल है और नीचे दो लाइन है, ठीक है, और इस तरह का फिगर बना है।
तो हमें सेम टू सेम ढूंढना है, तो हमें दिख रहा है कि सेम टू सेम कौन सा है, बी वाला। सेम टू सेम कौन सा है हमारा, बी वाला, ठीक है। बाकी ये आपका नहीं है, घुमा हुआ है, ये भी घुमा हुआ है, ये भी घुमा हुआ है, तो सेम टू सेम कौन सा है, बी वाला। फिर नेक्स्ट हमसे कह रहा है, देखिए चारों तरफ तीर निकले हुए हैं, तो चारों तरफ तीर केवल सी में निकले हुए हैं, तो सी जो है हमारा सेम टू सेम हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए ये डायमंड है, इसमें इस तरह से लाइन बनी है और इस तरह से क्रॉस किया है, तो ऐसा सेम टू सेम हमारा कौन सा है, तो सेम टू सेम हमें बी वाला दिख रहा है बच्चों, तो यहाँ पे हम टिक करेंगे। पार्ट जो थर्ड है हमारा, ये किसका है बच्चों, आकृति पूर्ति परीक्षण। तो यहाँ पर मैंने अपनी जो ट्रिक बताई थी वो आप फॉलो करेंगे। सबसे पहले आप क्या करिए, यहाँ पे इस तरह से फिगर को कंप्लीट कर लीजिए। पेंसिल से आप करिएगा ताकि अगर कोई गलती हो तो आप मिटा सकें। अब इस तरह का सेम फिगर कौन सा है बच्चों, तो इस तरह का सेम फिगर हम देख रहे हैं ऑप्शन बी है। बाकी इसमें देखिए ये वाला एक अंदर की तरफ है, इसमें ये दो अंदर की तरफ है और इसमें भी आपका ये जो दो एक तरफ है और दो बाहर की तरफ है, ठीक है। तो ये जो है आपका सेम टू सेम नहीं होगा, सेम टू सेम कौन होगा, ऑप्शन बी, और इसी से हमारी आकृति पूरी होगी। नेक्स्ट चलिए इसको भी पूरा कर लेते हैं, बहुत ईजी होता है। तो यहाँ पे देखिए चार गोले बने, तो हम एक दो तीन चार गोले बनाएंगे, चार डॉट है तो एक दो तीन चार डॉट बनाएंगे और यहाँ पे एक कट। इस तरह का हमारा कौन सा है, तो हम पहले ढूंढते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार है, चार डॉट बने, ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट इसको हम पूरा कर लेते हैं। ये इस तरह से बनेगा और ये इस तरह से बनेगा और इस वाले हिस्से को हमको कलर कर देना है। तो ऐसा हमारा कौन सा बच्चों, ऐसा हमारा ऑप्शन डी है, तो हम डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए इसको भी पूरा कर लेते हैं। इसको इधर ले जाएंगे, इसको इधर ले जाएंगे, इस वाले हिस्से को हम कलर कर लेंगे इस तरह से, और इस वाले हिस्से को भी हम कलर कर लेंगे बच्चों इस तरह से। देखिए इस तरह से आप जो है क्वेश्चन बुकलेट में कलर कर लेंगे। उसके बाद क्या किया इन्होंने, उसके बाद यहाँ से एक लाइन यहाँ तक खींच दी है, ठीक है। तो इस तरह का हमारा कौन सा है, तो इस तरह का हम देख रहे हैं ऑप्शन ए हमें दिख रहा है सेम टू सेम, तो ऑप्शन ए पे जो है बच्चों हम टिक करेंगे, ठीक है। इस तरह से जब आप कंप्लीट कर लेंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा। फिर ये है पार्ट फोर। देखिए इसमें पहले एक सर्किल था, फिर एक सर्किल, एक क्रॉस, फिर एक सर्किल क्रॉस, फिर एक सर्किल, तो नेक्स्ट क्या होगा, एक सर्किल क्रॉस, एक सर्किल और एक और क्रॉस। तो ऐसा कौन सा है, सर्किल क्रॉस सर्किल क्रॉस, तो सर्किल क्रॉस सर्किल क्रॉस किसमें है, ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्या किया इन्होंने, ये चित्र था, इसको उल्टा किया और एक क्रॉस बढ़ा दिया, फिर इसको उल्टा किया और एक क्रॉस बढ़ा दिया। तो अगेन इसको उल्टा करेंगे तो ये वाली इमेज वापस हमें मिलेगी और यहाँ पर कितने क्रॉस हो जाएंगे, चार। तो यहाँ पर हमें यही इमेज मिलेगी और कितने क्रॉस हो जाएंगे, चार।
तो हमें ऐसे ही इमेज को देखना है, तो ऐसे इमेज हमारा ये है और ये है, ठीक है, ना तो बी होगा और ना डी होगा, और इसमें चार क्रॉस है तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए, ये हमारा आकृति है, इसको इन्होंने 90 डिग्री घुमाया इधर, फिर 90 डिग्री घुमाया इधर। तो अब जब ये 90 डिग्री घूमेगा बच्चों तो ये एरो आपका यहाँ आ जाएगा इस तरीके से, ये यहाँ चला जाएगा और ये यहाँ नीचे आ जाएगा। तो ऐसा हमारा कौन सा है, ऐसा हमारा ऑप्शन बी है बच्चों, तो हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे, ठीक। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे त्रिभुज था, इन्होंने इसको यहाँ घुमाया 90 डिग्री, ठीक है। ये एरो भी 90 डिग्री, ये सर्किल भी 90 डिग्री, ये भी, यानी पूरी आकृति 90 डिग्री घूम रही। अब यहाँ पर त्रिभुज को हम लेके चलते हैं, तो यहाँ पे त्रिभुज था तो 90 डिग्री घूम के यहाँ आ गया। तो अगले में जब 90 डिग्री घूम के जाएगा तो ये त्रिभुज यहाँ पे हो जाएगा, तो ये तो कैंसिल हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट में क्या कह रहा है, देखिए ये पड़ा था, यहाँ खड़ा हो गया, फिर यहाँ पड़ा तो यहाँ पे आएगा, खड़ा हो जाएगा, तो यानी यहाँ पे ऐसा बॉक्स होगा, तो ये भी कैंसिल हो गया। अब सर्किल यहाँ था तो सर्किल यहाँ आ जाएगा, तो सर्किल सीधा सीधा यहाँ आ जाएगा, दोनों में सर्किल है। अब हमें एरो की डायरेक्शन पे ध्यान देना है बच्चों, ठीक है। तो पहले मैं इसको मिटा लेती हूँ ताकि एरो की डायरेक्शन पे हम ध्यान दे सकें। अब देखिए, एरो पहले यहाँ था, फिर कहाँ गया, नीचे गया, फिर इधर गया, तो नेक्स्ट में कहाँ होगा, ऊपर, ठीक है। देखिए ऐसे था, अब ध्यान आपने पेन से भी करके देख सकते हैं, फिर ऐसे हुआ, फिर ऐसे हुआ, तो नेक्स्ट में कैसा होगा, ऐसे। तो यहाँ पे हमारा बी वाला जो है वो सही हो जाएगा, ठीक है। एरो को आप हमेशा पेन से करके देखिए, आपका बहुत ईजी हो जाएगा क्वेश्चन। फिर क्या रहा है, क्वेश्चन फिगर, तो यहाँ पर सादृश्यता करना है, इसकी जो इससे संबंध है वही यहाँ से यहाँ होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर इन्होंने क्या किया है, सारे कॉर्नर्स को मिला दिया है। तो यहाँ पर जब हम सारे कॉर्नर्स को इस तरीके से मिलाएंगे बच्चों, तो जो आकृति बनेगी वो ये बनेगी। ऑप्शन जो है यहाँ पे भी हम सारे कॉर्नर्स को मिलाएंगे तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा राइट हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर क्या है, इन्होंने इस आकृति को उल्टा कर दिया यहाँ पे, तो इसमें क्या होगा, ये वाली आकृति उल्टी हो जाएगी। तो ये वाली आकृति उल्टी होके कौन सा बन रहा है हमारा, सी वाला बन रहा है, देखिए, ठीक है। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट में क्या है, इसमें क्या है, ये आकृति बाहर थी, इसके अंदर घुस गई, तो ये आकृति बाहर है, इसके अंदर घुस जाएगी। तो ऐसा कौन सा है हमारा, तो देखिए सर्किल इसके अंदर जाना चाहिए, तो ऑप्शन बी, त्रिभुज के अंदर हमारा जो है ये आपका वर्ग था, वर्ग के अंदर जो है सर्किल को घुस जाना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्या रहा है, देखिए यहाँ पर केवल एक में क्रॉस थे तो ये तीन में कर दिया, लेकिन कहाँ पे, इसके अगल बगल वाले में, ये ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर यहाँ पे था तो हम इसके अगल बगल वाले में ही फिलअप करेंगे, तो अगल बगल वाले में फिलअप करेंगे तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही हो जाएगा बच्चों, ठीक है। क्योंकि इन्होंने इसके अगल बगल में ही फिलअप किया है, जो एडजेसेंट इसके हैं, तो हम भी एडजेसेंट को ही फिलअप करेंगे। आकृति पूरी करनी होती है तो मैंने आपको जो बताया था, आप पहले क्या करिए, इसको नाप लीजिए।
ठीक है, इसको नाप लिया हमने, तो यहाँ पे भी उतनी बड़ी लाइन बना दीजिए, उसके बाद मिला दीजिए इस तरह से। अब आपको ये वाला हिस्सा ध्यान में रखना है। तो ऐसा देखिए आपको कौन सा दिख रहा है, सेम टू सेम दिख रहा है हमें डी वाला, तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही हो जाएगा बच्चों। इसको बच्चों हम पूरा करेंगे तो पहले हम सर्किल को पूरा कर लेते हैं, उसके बाद देखिए दो लाइन हमें बनानी है, उसके बाद यहाँ पे कलर करना है इस तरीके से। तो इस तरह का हमारा कौन सा है, ऑप्शन बी। कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन बी। ठीक है, इस तरह से आप करेंगे बच्चों बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए। उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये सिंपल हम इसको मिला देंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए इस तरह का कौन सा है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम इसको पहले नाप लेंगे बच्चों, उसके बाद ऐसे मिला देंगे। तो ये कौन सा है हमारा, ऑप्शन सी, तो सी को हम टिक करेंगे। नेक्स्ट बच्चों हमारा जो है पार्ट सेवन, यहाँ पर हमें क्वेश्चन फिगर दिया है, इसका मिरर इमेज बताना है। तो देखिए जब इसका मिरर इमेज बनेगा तो आप ऐसे देखेंगे कि ये पेन है, ठीक है, अब यहाँ पे मिरर है तो ये ऐसे दिखेगा, ठीक है। देखिए समझिए, ये पेन है यहाँ पर ऐसे, तो यहाँ पर ये कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है, ऐसा है तो ऐसा दिखेगा, ठीक। तो हमारा ये एरो यहाँ पर किस तरह से हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा। और ये वाला एरो अब देखिए इस तरह से है पेन, तो यहाँ पे जाके इस तरह से हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से है तो इस तरह से दिखाई देगा। तो इसको हम बना लेते हैं, तो यहाँ पे ये जो है हमारा ऐसे बन जाएगा। तो ऐसा हमारा कौन सा है बच्चों, तो हम देखते हैं ऐसा हमारा ऑप्शन वन है, तो ए को हम टिक करेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कह रहा है सी, तो अब ये देखिए सी इधर जाएगा तो सी ऐसा हो जाएगा, यहाँ पर इक्वल हो जाएगा, ये इधर जाएगा तो ऐसा हो जाएगा, लेकिन इसकी लाइनिंग पलट जाएगी। अब लाइनिंग यहाँ पे ऐसे थी तो यहाँ पे कैसे दिखाई देगी, ऐसे, तो हम यहाँ पे ऐसे बना लेंगे लाइनिंग, ठीक है, और एक्स तो एक्स के जैसा ही दिखेगा। तो ऐसा हमारा कौन सा है बच्चों, तो हम देखते हैं, ये तो कट हो गया, C equal C equal C equal, यहाँ पे लाइन ही नहीं तो ये भी कट हो गया, यहाँ पर सीधी लाइन है तो ये भी कट हो गया, ऑप्शन डी जो है ये हमारा सही हो जाएगा। तो इस तरह से पहले आप जो है जो गलत है उसको काट दीजिए। अब I N के, के उल्टा होगा तो कैसा बनेगा, ऐसा, फिर ये एन यहाँ आ जाएगा तो एन कैसा बनेगा, एन भी उल्टा बनेगा बच्चों, और आई इधर आ जाएगा, ठीक है। तो के पहले आएगा, फिर एन आएगा, फिर आई आएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम बनाएंगे, तो के एन और आई, तो ये दोनों है, ये तो होगा नहीं, ये होगा नहीं। तो देखिए ये हमारा सेम टू सेम दिख रहा है, तो ये सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एन सीधा है तो एन सीधा नहीं दिखता, एन उल्टा दिखता है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बच्चों, इसकी इमेज दिखेगी तो ये प्लस यहाँ आ जाएगा, क्रॉस यहाँ चला जाएगा, माइनस यहाँ आ जाएगा और डिवाइड यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो हम देखते हैं ऐसा कौन सा है हमारा, ऐसा ऑप्शन सी में है तो हम सी को टिक करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट कह रहा है भाग आठ, यहाँ पर हमें पेपर फोल्डिंग मेथड है, तो अब इसको मैं पेपर के जरिए भी करके आपको दिखा सकती हूँ। देखिए बच्चों, इस तरह का पेपर है, हमें कह रहा है कि पहले ऐसे फोल्ड करिए, तो हमने इसको पहले इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेना है, ठीक है। फिर कह रहा है इसको ऐसे फोल्ड करिए, तो हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अगेन हमसे कह रहा है ऐसे फोल्ड करिए, तो हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हमें कट बनाने को बोल रहा है, तो बच्चों उसमें पूरा कटा है, हम पूरा नहीं काटेंगे, इस तरह से काटेंगे ताकि हम खोल सकें, और वरना हमारा पूरा कट जाएगा। तो देखिए इस तरह का हमारा पैटर्न खोलने पे बना, ठीक है। तो ऐसा सेम पैटर्न हमें किसमें दिख रहा है, सेम पैटर्न हमें दिख रहा है ऑप्शन ए में, तो हम ऑप्शन ए को जो है टिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमसे कह रहा है, ये फिर से हम पेपर ले लेंगे, इसको ऐसे मोड़ना है, ठीक है। तो हमने इसको ऐसे मोड़ा, फिर इसको ऐसे मोड़ना है, हमने ऐसे मोड़ लिया। अगेन आप देख सकते हैं, ठीक है। इसको आप घर पे पहले प्रैक्टिस जब कर लेंगे बच्चों ना, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब उसको यहाँ पे कट करना है, ठीक है, तो हम यहाँ पे कट कर लेते हैं। देखिए एकदम उसी तरह कट हो गया। अब जब हम इसको खोलेंगे तो देखिए हमें पैटर्न कैसा दिख रहा है, ठीक है। इस तरह का पैटर्न हमें दिख रहा है। तो इस तरह का पैटर्न कहाँ दिख रहा है हमें, इस तरह का पैटर्न हमें ऑप्शन डी में दिख रहा है, तो हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पेपर पे फिर से हमें क्या रहा है, ऐसे फोल्ड करिए, तो हमने फिर से ऐसे फोल्ड किया। फिर अगेन ऐसे फोल्ड करिए, तो हमने इसको ऐसे फोल्ड कर लिया। फिर नेक्स्ट हमसे कह रहा है ऐसे फोल्ड करिए, ठीक है, ऐसे फोल्ड कर लिया हमने। उसके बाद यहाँ पर हमें दो सर्किल्स कट करने हैं, यहाँ और यहाँ, ठीक है। दो सर्किल इस तरह से हमें, इस तरह से हमें दो सर्किल जो है वो कट करने हैं बच्चों, ठीक है। तो हम इसको कट करने की कोशिश करते हैं। अब हम इसको खोल के देखते हैं कि हमारा क्या पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको लंबा दिख रहा है लेकिन सर्किल कटेगा, तो इस तरह से हमें जो है बच्चों सर्किल के पैटर्न्स दिखाई देंगे, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो रहा होगा। इस तरह से सर्किल के पैटर्न्स आपको दिखाई देंगे। तो इस तरह का सर्किल पैटर्न हमें किसमें दिखाई दे रहा है और कितने छेद है, एक दो तीन चार, तो चार छेद वाला हमारा ऑप्शन बी है, तो ये राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, एक और है, इसको कह रहा है ऐसे मोड़िए, हमने मोड़ लिया ऐसे, देखिए ऐसे, फिर ऐसे मोड़िए, तो हमने फिर ऐसे मोड़ लिया, देखिए इस तरीके से। उसके बाद हमसे कह रहा है कि यहाँ पर आप एक त्रिभुज और एक सर्किल कट कीजिए। तो हम थोड़ा बड़ा कट करेंगे बच्चों, क्योंकि छोटा कट करने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। इस तरीके से एक त्रिभुज और एक सर्किल हमें कट करना है, तो हम कट कर लेंगे।
ये हमने त्रिभुज काट लिया और ये हमने सर्किल काट लिया। ठीक है, अब हम इसको खोल के देखेंगे। देखिए, ठीक है, चार हमें बाहर सर्किल मिले और अंदर चार त्रिभुज अंदर की तरफ इस तरह से बेंडेड मिले। तो इस तरह का हमारा कौन सा है, इस तरह का हमारा ऑप्शन सी है। तो हम ऑप्शन सी को बच्चों टिक करेंगे। ठीक है, तो घर पे जब आप इस तरह से बार बार करेंगे बच्चों तो आपके दिमाग में एक पैटर्न सेट हो जाएगा कि अच्छा हमने इस तरह कट किया था घर पे तो किस तरह से आया था पैटर्न। तो एग्जाम के टाइम करते वक्त क्या होगा कि आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा ये सपोज करना कि जब हम कट कर रहे हैं तो कैसे कट कर रहे हैं, अन्यथा केवल बुक से पढ़ने से आपको समझ में नहीं आएगा। और मैं आपको बताना चाहूंगी बच्चों कि मैंने खुद नवोदय एग्जाम क्वालिफाई किया है और मेरे पढ़ाए हुए कम से कम 30 से 40 बच्चे नवोदय एग्जाम क्वालिफाई कर चुके हैं और सभी ने यही तरीका फॉलो किया था। इससे क्या होता है कि आपकी जो है मेमोरी वो स्थायी हो जाती है, ठीक है, सबकॉन्शियस माइंड में आपके चला जाता है। तो पेपर देखते ही आपके समझ में आ जाएगा कि कौन सा पैटर्न निकल के आने वाला है। तो आप इस तरह से प्रैक्टिस करें, आई होप कि आपका सिलेक्शन जरूर होगा। पार्ट नाइन में क्या आता है बच्चों, पार्ट नाइन में देखिए फिगर के टुकड़े आते हैं और हमें पता करना है कि कौन सा काटने पे ऐसा फिगर मिले। ओके, तो हमें क्या करना है, पहले नंबरिंग करनी है। तो हम नंबरिंग कर लेते हैं वन टू थ्री एंड फोर, यानी फोर सेम टू सेम हमें ऐसे दिखने चाहिए, एक हमें ऐसा दिखना चाहिए और एक ऐसा। तो हम देख पा रहे हैं कि इसमें तो चारों त्रिभुज दिख रहे हैं, इसमें भी चारों आपके त्रिभुज दिख रहे हैं, तो ये नहीं होगा, इसमें से और इसमें से कुछ हो सकता है। तो ये चौड़ा है तो ये नंबर वन वाला ये हो गया, टू ये हो गया, थ्री ये और फोर ये, तो यानी ऑप्शन बी जो है वो हमारा सेम। नेक्स्ट हम देखते हैं बच्चों, तो हम इसकी नंबरिंग कर लेते हैं एक दो तीन चार, तो तीन और चार सेम टू सेम होने चाहिए और एक दो भी सेम टू सेम होने चाहिए। तो देखिए हम यहाँ पे रख सकते हैं कि ये तीन हो गया, ये चार, ये एक और ये दो, क्योंकि सेम टू सेम ऐसा दिख रहा है। तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा हो सकता है बच्चों। ये वाला नहीं होगा बच्चों क्योंकि यहाँ पे देखिए वर्ग बना हुआ है, जबकि हमें क्या चाहिए, आयत। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है ये one two three four and five, यानी पांच टुकड़े टोटल होने चाहिए। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये देखिए इसमें एक दो तीन चार पाँच छह हो गए, इसमें एक दो तीन चार पाँच है, लेकिन ये तिरछा कटा हुआ है, इसमें तो ये एक दो तीन चार ही है, तो ये वाला बचा, तो हम इसको लिख सकते हैं एक दो तीन चार और पांच, यानी ये वाला हमारा सही है, तो ऑप्शन बी हम टिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए ये है हमारा एक, इसको दो कर लेते हैं और इसको तीन, तो एक हमें त्रिभुज चाहिए, एक हमें वर्ग चाहिए और एक हमें ऐसी आकृति चाहिए जो इस तरीके से कटी हुई हो। ठीक है, तो इसमें इसके इधर कटा हुआ है, जबकि इसमें इसके इधर नहीं कटा हुआ है, तो ये नहीं होगा।
इसमें दो वर्ग काट दिया तो ये भी नहीं होगा, इसमें दो त्रिभुज काट दिया तो ये भी नहीं होगा, तो यानी ये वाला होगा बच्चों। देखिए एक, दो और तीसरा पार्ट, तो ऑप्शन डी जो है ये हमारा सही हो जाएगा बच्चों। टेंथ पार्ट हम करते हैं, तो देखिए इसमें हमें इस तरह का फिगर ढूंढना है, ये इस तरह से। तो यहाँ पे बनाते हैं, एल तो बन जा रहा है लेकिन नहीं, तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पे तो बन ही नहीं रहा है, यहाँ पे एल बन रहा है लेकिन कट नहीं दिख रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब हम बनाएंगे इस तरीके से तो सेम फिगर हमें यहाँ से ये वाला मिल गया, तो ऑप्शन डी जो है ये सही हो जाएगी। छुपी हुई आकृति हमें ढूंढनी है। नेक्स्ट में हमें देखते हैं, ये इस तरह से हमें एक ये बनना चाहिए, उसके अंदर एक ऐसा और फिर ऐसा, तो ऐसा हम ढूंढते हैं बच्चों। तो ये तो देखिए यहाँ पे आके कुछ नहीं बन रहा, तो ये नहीं होगा, इसमें है ही नहीं तो ये भी नहीं होगा। अब ये हो सकता है या ये हो सकता है, तो इसको हम बना के देखते हैं। इस तरह से हमने बनाया, इस तरह से हम आए और ये बना, तो ये हमारा हो सकता है बच्चों, ठीक है। इसमें देखते हैं, इसमें यहाँ आने के बाद नहीं बन रहा है तो ये भी नहीं, तो यानी ऑप्शन बी जो है वो हमारा राइट हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि पहली बात तो ये एन होना चाहिए और इसका इधर और इधर निकला होना चाहिए, ठीक है। तो ये एन तो है लेकिन इसका बाहर की ओर निकला है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं बच्चों, देखिए इस तरह से अगर हम बनाएं ये, ये और ये, ठीक है, तो यहाँ पर हमें मिल गया ऑप्शन बी में जो है ये हमारी आकृति छुपी हुई थी। इस तरह से हमको देखना है कि ये हो और ऐसा हो, तो यहाँ पे ये तो है लेकिन ये ऐसा है तो ये नहीं होगा। ये वाला देखते हैं बच्चों, देखिए ये यहाँ पे हम ऐसे करेंगे और ये सर्किल, ठीक है, ऑप्शन सी में हमें ये आकृति छुपी हुई दिख रही है। नेक्स्ट हमारा है अर्थमेटिक टेस्ट। अर्थमेटिक का सेक्शन बच्चों हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। फिर मिलेंगे कुछ और प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।